उत्तरकाशी की इसी सुरंग में इकतालीस जिंदगियां मौत से जंग लड़ रही हैं। 216 से अधिक घंटों से प्रशासन इन्हें निकालने की जद्दोजहद में लगा है। तारीखें बदल रही हैं, लेकिन यहां से कोई खुशखबरी नहीं आ रही है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं बड़ी बड़ी मशीनों का इस्तेमाल यहां किया जा रहा है। देश के अलग अलग कोनों से ये मशीनें आ रही हैं, फिर भी मजदूर पिछले नौ दिनों से वहीं फंसे हैं। काम चल तो रहा है, पर मजदूरों तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए पांच एजेंसियां पांच प्लान पर काम कर रही हैं। पांच एजेंसियां, पांच प्लान। सुरंग में फंसे मजदूरों को निकालने के लिए सुरंग के ऊपर से वर्टिकल ड्रिलिंग की जाएगी। इसकी जिम्मेदारी एसजेवीएनएल को दी गई है। सीमा सड़क संगठन यानी बीआरओ द्वारा केवल एक दिन में एक अप्रोच रोड पर निर्माण पूरा करने के बाद आरवीएनएल ने आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति के लिए एक और वर्टिकल पाइपलाइन पर काम शुरू कर दिया है। बड़कोट छोर से माइक्रो टनलिंग की जा रही है। माइक्रो टनलिंग करने का काम शुरू। इस माइक्रो टनलिंग के निर्माण करने की जिम्मेदारी डीप ड्रिलिंग में विशेषज्ञता रखने वाली ओएनजीसी को दिया गया है। कार्य सुरक्षा व्यवस्था के बाद एनएचआईडीसीएल सिलक्यारा छोर से ड्रिलिंग जारी रखेगी। इसकी सुविधा के लिए सेना ने बॉक्स पुलिया तैयार की है। श्रमिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक छत्र ढांचा बनाया जा रहा है। टीएचडीसी बड़कोट से माइक्रो टनलिंग का काम करेगी, जिसके लिए भारी मशीनरी पहले ही जुटाई जा चुकी है। इन पांचों प्लानों को एग्जीक्यूट करने में सभी तीन से चार दिन तक का समय लग सकता है। ऐसे में अगले कुछ दिनों तक मजदूरों की बाहर आने की उम्मीद कम है। फिलहाल मजदूरों तक खाने पीने का सारा सामान पहुंचाया जा रहा है। इस वक्त पूरा देश सुरंग के अंदर फंसे इकतालीस मजदूरों की सलामती की दुआ भगवान से कर रहा है। Bureau report, Punjab Kesari TV.